मैं सौम्या, ये मेरा बेटा Medhansh. हम अपने बच्चे के ट्रीटमेंट को लेके बहुत परेशान थे, क्या होगा, कैसे होगा, किस तरह होगा। जबकि हमें पता लगा जैसे ही, तो तब से लेके जब तक हम Dr. Aditya Gupta से नहीं मिले थे तब तक हमारी परेशानी बढ़ती ही जा रही थी। और इतना मतलब हमारी लाइफ में हुआ कि समझ नहीं आ रहा था हम क्या करें क्या ना करें, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। जैसे ही Dr. Aditya Gupta से हम मिले, ना कि उन्होंने हमारी टेंशन ही दूर करी, बल्कि उन्होंने हमें इतनी मतलब आशा दिखाई कि जो है जैसा है बिल्कुल सही है, हमारा बच्चा बिल्कुल ठीक रहेगा और ना कि सिर्फ पहले जैसा बल्कि उससे भी बेटर होगा। ऐसा कोई hospital नहीं था जहां हम ना गए हों। कितने सारे डॉक्टरों ने हमें डराया था कि भाई पता नहीं क्या होगा, किस तरह से होगा ट्रीटमेंट करके, बहुत हम डर गए थे। हम किसी भी डॉक्टर के पास जाते थे एक उम्मीद लेके कि सब सही होगा, लेकिन कोई होते थे अच्छी चीज़ें बोलते थे, कई होते थे इतना डरा देते थे कि मतलब हम वहीं रोने लग जाते थे। लेकिन जब हम Dr. Aditya Gupta से मिले, उन्होंने इतने अच्छी तरीके से हमें समझाया, सब पॉजिटिव चीज़ें हमें बताई कि भाई ऐसा कुछ नहीं होगा, आप डरो मत, जो कुछ भी है सब अच्छा है और सब अच्छा ही होगा।
Medhansh जो कि 10 साल के लड़के हैं, हमारे पास आए थे। उनको कुछ एक बार दौरा पड़ा था मिर्गी का। तो ये एक जानने वाली बात है कि किसी को भी अचानक जब मिर्गी का दौरा पड़े तो उसकी पूरी जांच पड़ताल होनी चाहिए। तो Medhansh के जो पेरेंट्स हैं वो बहुत ही अवेयर थे कि ऐसा कोई प्रॉब्लम है, तो उन्होंने करेक्ट डॉक्टर को भी दिखाया और जो टेस्ट थे उसमें निकला कि उनके राइट साइड में एक दिमाग के एक अंदरूनी हिस्से में छोटी सी गांठ थी। आप इमेजिन कर सकते हैं कि किसी के भी बच्चे के साथ यदि ऐसा होगा तो पेरेंट्स को बहुत चिंता होती है और दिमाग के ऑपरेशन को लेके किसी की भी चिंताएं बहुत ज़्यादा होती हैं। जब वो मेरे पास आए थे तो बहुत दुखी थे, बहुत चिंतित थे, बहुत परेशान थे। हमने स्कैन दिखा के उनको ये बताया कि जिस जगह पे ये गांठ है और ये देखते हुए कि बच्चे की उम्र 10 साल है, तो हमने बोला कि प्रेजेंट जो टेक्नोलॉजी अवेलेबल है उसमें ऑपरेशन का रिस्क हार्डली एक पैसे रह जाता है।
दूसरी अच्छी बात जो हमको दिखी और जो बात में सही साबित हुई वो ये था कि ये जो गांठ थी वो बिना कैंसर वाली गांठ थी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है ऐसे सब पेशेंट्स के लिए, और ख़ासकर इनमें से कुछ पेशेंट बच्चे होते हैं जिनके माँ-बाप को इस सिचुएशन में आने से बहुत चिंता रहती है कि लगभग आधे जो tumor हैं वो बिना कैंसर के tumor होते हैं और अगर उनका अच्छा इलाज टाइम से किया जाए तो फिर वो पेशेंट अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकता है। और ऐसा ही Medhansh के साथ हुआ। ऑपरेशन के बाद वो इमीडिएटली होश में आ गए, उन्होंने अपने माता-पिता से बात की, अगले दिन उन्होंने चलना फिरना खाना पीना सब शुरू कर दिया और ऑपरेशन के तीसरे दिन सुबह हमने उनको वापस घर भेज दिया। तो ये एक अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि किसी भी को जब डायग्नोसिस बनता है कि जी दिमाग में गांठ है, अचानक उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। आम तौर पे आधी गांठें जो होती हैं वो बिना कैंसर वाली होती हैं और अगर उनका सही टेक्नोलॉजी से सही टीम द्वारा इलाज किया जाए तो प्रैक्टिकली उस पेशेंट की या उस बच्चे की प्रैक्टिकली एक नॉर्मल लाइफ रह सकती है। तो आजकल जो हम टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं इस तरह की सर्जरीज में, इसको हम कहते हैं Navigation Guided Microsurgery, जिसमें बहुत ही छोटा सा इंसिजन या कट रहता है और उसमें हम नेविगेशन के रास्ते सही जगह पे पहुंच के tumor को बहुत सेफली निकाल सकते हैं।
और thank you doctor Aditya Gupta and Artemis hospital.
Thank you doctor Aditya Gupta and Artemis hospital.